हेलो गाइस क्या सब सब आप सब बहुत थी बढ़िया होंगे ओके सुगाइस आज हम सिखेंगे कि काइन मस्टर में जो एनिमेशन टूल है उसको क्या से यूज़ करना होता है वैसे यूज़ करने के लिए तो बहुत सारा अप्सेंस है लेकिन आप लोग को सिर्फ आज एनिम यूज़ करते हैं क्योंकि इस अप्सेंस है जिसको यूज़ कर सकते हूं आज मैं आप लोग को सिर्फ एनिमेशन टूल के बारे में बताऊंगा कि इसको यूज़ करने का तरीका क्या है वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखना अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरू करना तो चलो यार वीडियो को स्टाट करते हैं सबसे पहले हम काइनवास्टर एप्लेशन को ओपिन करेंगे ओपिन करने के बाद यहां पर इसका जो इंटरफेस है वह आप लोग के समने आ जाएगा तो यहां पर कुछ ऐसा आप्शन से जिसको यू और निक्स के उपर क्लिक कर देना तो यह आप लोग को काइन मास्टर में जो होम पेज है जो टाइम लैन है वह आप ले गया जाएगा जो गैलरी है वह ओपन हो जाएगा तो यहां पर मैं एक वीडियो यहां पर एड कर लेता हूं और निक्स प्रोसेस आपको उसके बाद जो गाइज यहां पर मैंने एक फर एकजेंपल वीडियो एड कर लिए नॉर्मल शाइक वीडियो है जिसके उपर मैं आप लोग को जो एनिमेसन माला टूल है उसको यूज करने का तरीका बताऊंगा सबसे पहले हम लोग यहां पर कोई वी एक फोटो हो गया पीन जी होग टेक्स्ट हो गया जो भी आप यहां पर एड करना चाहते हो वह आप यहां पर एड कर सकते हो फरक्जेंबल मैं यहां पर टेक्स्ट एड करूंगा तो टेक्स्ट के उपर क्लिक करूंगा एंड यहां पर जस्ट कुछ भी मैं यहां पर लिख देता हूं सपोज में यहां पर यूज करके आपका जो वर्क है वो आगे कंटिनू कर सकते हूं तो यहाँ पर मैंने जो फॉंट है उसको मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया तो आप ही क्या करेंगे आप ही आगर आप देखो मैं नॉर्मल जब एड करने के बाद में कोई भी फूटेज को मैंने यहाँ पर सिलेक्ट नहीं किया ठीक है तो यहाँ पर कोई भी आप्शन नहीं आ रहा होगा अनिमेशन वाला टूल कैसे आएगा तो उसके लिए आप लोग को उसी टाइल जो आप एड करते हो उसके उपर आप करना है और उसके बाद आपको लेफ साइड में जो चावी वाला आइकन दिख रहा होगा इसके उपर टैप करने के बाद आप यहाँ पर एनिमेशन एड कर सकते हो तो कैसे आड करेंगे तो मैं आप लोग को दिखाता हो कि यह लेफ साइड में तो इसका आम राइट साइड में लेकर जाएंगे तो उसके लिए क्या करना होगा उसके लिए आप जितना चाहते हों उतने तक आप यहाँ पर आप लोग को सामणे के सारब जाना है reflective कर दे proces जो टेक्स्ट होगा उसको आप इस तर पर के स्लाइड करके आप राइट 처ण में इस तर गैसे लेके ऐसके वह ठीक गया उसके बाद अगर आप लेट से राइट से नीचे लेकित जाना चाहते हो तो फिर आप लोगोको इस तरह यपी जोड़ा सावने उसको नीचे लेकर आना है उसके बाद फिर से जाना है आगर चाहते हो कि प्लस के उपर किलिक करेंगे वह भी कर सकते हो अगर आप आप सिंपल उस जगह पर लेके अगर आप इस तरह स्वाइब करते हैं आपके टेक्स्ट को तो और प्लस को उपर किलिक पढ़ जाएगा तो यह पर मैं इसको प्ले कर दोंगा वह और तो आप देखेक्टों मैंने जिस तरहें से एनिमेशन को अड़ किया विल्खूल उसी तरहें से यह आनिमेशन यहाँ पर वर्क करना आप देखो राइट उसके बाद नीचे उसके बाद फिर लेट तो आप देखेक्टों बहुती आसन तरीका है एनिमेशन टूल को य गर सकते हो फिर प्लोग को कुछ टाइम देना होगा एक प्रो वीडियो डिक करने के लिए थोड़ा वह टाइम देना इपड़ता है नहीं तो वह वीडियो प्रो लेविल का एरिटिंग नहीं होता है तो नीचे कॉमेंट करके मुझे पूछ सकते हूं मैं नेक्स्ट वीडियो उससे रिगार्डिंग बनाने की कोशिश करूंगा तो चलो यार मिलते के नहीं और आस्वा मीडियो साथ तब तक के लिए बाई